राधे राधे दोस्तों कैसी हूँ आप लोग आसकी हमारी कहानी का नामे एहसास सुनो प्रतिमा कल मेरी आफिस के कुछ दोस्त है अपनी फैमिली के साथ आएंगे कुछ जरूरी डिसकसन करना है सबके साथ है वो खाना खा कर जाएंगे सब तयारी कर लेना फोन रखते हुए प्रतिमा के पती रोहित बोले समान भी तो लाना पड़ेगा जी आप ले आयेगा बना दूंगी मैं प्रतिमा बेटी को दुध पिलाती हुई बोली मुझ पर और भी काम होते हैं ज्यादा दूर नहीं है मार्केट ले आना खुद ही काम ही कितना होता है घर में तुम्हें तो बोल ओफिस जाने के लिए तैयार हो गया प्रतिमा को भी रोहित की बात का अब बुरा नहीं लगता था ये सुन्ने की रोज की आदत जो हो गई थी प्रतिमा की रोहित को प्रतिमा ने लंच दिया वो चला गया घर के सारे काम निप्टा कर साम को प्रतिमा तीन साल के बेट अगाए ज़री रिंकी को गोद में लेकर बजार गई उसने जल्दी-जल्दी सबजी और जरूरी समान लिए तब तक बेटा चिपस दिलाने की जिद करने लगा और पेर पटकने लगा उसे चुप करा चिपस दिलाया, समान ज्यादा हो गया था पर वो समान दुकान पर ही ख़वाया सभी लोग पसीने से तरबदर हो गए थे जल्दी से समान ले घर के अंदर गई बेड पर लेटी बेटी रोने लगी पानी भी नहीं पी पाई उससे पहले बिटिया को दूध पिलाया बेटी सो गई बेटे को पराठा दिया बनाकर ठक तो बहुत गई थी प्रतीमा पर मेहमान आने वाले थेकल तो सोचा आराम नहीं काम करना जरूरी है उसने सारे कमरों की बिवस्ता ठीक की धूल मिटी साफ की ट्वायलेट को भी रात में साफ कर दिया ये सोच की दोपहर को ही सब आ जाएंगे बच्चों के घर में थोड़ी अब बिवस्ता तो रहती ही ह मेहमान आने पर ही थोड़ा मैनेज कर पाती है औरते बहुत ठक गई थी प्रतिमा सोचा पूलाव ही बनालू उसने नहा धोकर चटनी पीसी सलाद काटा पूलाव बनाए बस बेटी के उठने पर उसे गोद में लेकर बैठी ही थी कि पती रोहित आ गए सामान ले आई सारा टोटल आठ लोग है कोई चीज कम नहीं परनी चाहिए जी लेकर आ गई क्या बनाया है खाने में प्रतिमा खाना लेकर आई हर दुसरे दिन चावल बना के रख देती हो घर में रह कर भी तुमसे कुछ नहीं होता एक वरकिंग लेडिज है जो घर बाहर बचे सब मैनेज करत तुम ही खाव ये चावल आदमी सुबा का गया साम को आता है और खाने में ये मिलता है गुस्चे में रोहित उटकर बिना खाना खाय चला गया प्रतिमा ने रोहित से माफी मांगी उसे मना कर लाई खाना खिलाया रोहित खा पी कर सो गया प्रतिमा रात के दो बजे भी रि दिमाग में अगले दिन की टेंसन अलग हो रही थी प्रतीमा को वो सुब जल्दी ही उठ गई जारू पोछा कर नहा धोकर पूजा पाठ किया प्रतीमा ने कपड़े धोकर डाल दिये रोहित और बच्चों के उठने से पहले नस्ता बना दिया अब उसने महमानों के लिए खा नास्ते में कटलेट पकोडे सेंडविच का इंतिजाम किया इतनी स्पीड से काम कर रही थी प्रतीमा कि कोई भी उसे देखता तो बस तरस खा जाता खाने में साही पनीर मसरुम मिक्स वेज पुलाओ पूरी भरवा बैगन कदू बनाए सभी लोग उठ चुके थे रोहित उ अरे तुम्हे कौन देखेगा तुम बस खाना देने आना अंदर बचों को देखना रिंकी को आंटी के यहां दे आना पूरी बनानी होगी प्रतीमा को गुसा तो बहुत आया पर वो कुछ नहीं बोली सभी मेहमान आ चुके थे प्रतीमा ने सभी की पत्नियों को देखा सब इतनी स्मार्ट एंड वेल मेंटल लग रही थी प्रतीमा ने खुद को देखा और उन्हें तो उसे खुद की हालात पर उसे रोना आ रहा था फिर वी किसी तरह सारी पहन उसने फियर लवली लगा कर अपने होठ टच लिये कम से कम कुछ तो ठीक लगू रोहित सोफे पर लाड सहब की तरह हात रकर बैठा हुआ था प्रतीमा नास्ता लेकर आई प्रतीमा को देखे एक दोस्त की वाइप बोली आपकी वाइप क्या करती है रोहित जी सी इजे जस्ट हाउसे कोई जॉब ओब नहीं इतनी एजुकेटड ही नहीं है आप लोगों की तरह घर के काम भी ठीक से नहीं होते मा पापा की पसंद थी माना नहीं कर पाया और साधी कर ली नहीं तो मुझ जैसे को तो कोई जॉब बाली मिलनी चाहिए रोहित प्रतीमा का मजाक बनाते हुए बोला रोहित के मुझ से ये बात सुन प्रतीमा की आँखों से आशु बह निकले वो गु अमरे में आई रिंकी और बेटे को सुला दिया उसने अपने आशु पोछे एक चिठी लिखी हाथ में एक बैग लिया बच्चों के माथों पर चुमा घर के पीछे के दर्वाजे से स्टेशन आ गई रोहित इस बात से बिलकुल अंजान था सभी लोग चटकारे लेकर खान खा रहे थे कुछ भी हो रोहित जी आपकी वाइप बहुत अच्छा खाना बनाती है दो छोटे बच्चों को संभालते हुए इतने बरे घर की क्लिनिंग कुकिंग इतने अच्छे से करना कोई मजाक बात नहीं उपर से आपके घर में कोई मेड भी नहीं है मैं तो रोहन से क एक ही बेबी है बट आई कांट मैनेज हैट्स ओफ टू योर वाइफ रोहित जी ये बात सुन रोहित गर्व से फूले नहीं समा रहा था तभी एक दूसरा दोस्त बोला या रोहित तुने भाबी जी को इतना कुछ बोल दिया उन्हें बुरा तो जरूर लगा होगा यार व जी नीता तो मेरा सर फोर देती इतना बोल देता तो बिल्कुल भारतिये पतनी है वो प्लीज रोहित भाबी जी को बुलाओ उन्हें भी हम सबके साथ बात करने दो सबके कई बार फोर्च करने पर रोहित अंदर आया उसने चारो तरप प्रतीमा को देखा वो कही नहीं दी बच्चे भी सोकर उठ चुके थे दोनों जोर जोर से रो रहे थे रोहित ने जला कर रिंकी को गोद मिलिया उसने टेबल पर रखी चिटी पढ़ी उसने पढ़ना शुरू किया रोहित जी मैं जा रही हूं घर छोर कर क्योंकि मैं आपके लायक नहीं हूं आप अब किसी नौकरी वाली सहर की लड़की से साधी कर लिजिएगा जो आपकी और आपके बच्चों की अच्छे से देख भाल कर सके घर और बाहर सब देख सके मैं आपके कलेजे के टुकरे को इसलिए नहीं लाई क्योंकि मैं कमाती नहीं हूं मुझे उमीद है आप उनक कि देख भाल अच्छे से कर सकोगे मेरा भी अपना आत में समान है रोहित जी जब मेरी आपकी नजरों में कोई एहमियत ही नहीं है तो क्या फैदा उस घर में रहने का आप सिर्प हम से कुछ कहते थे तो मुझे इतना बुरा नहीं लगता था पर आज आपने सामाज के सामन बेजत किया जो मेरे बरदास्त के बाहर था पता नहीं कहां जाओंगी पर उस घर में नहीं आओंगी साम तक का खाना बना के रखा है अगले जन्म में सायद में आपके लायक हो जाओ आपना और अपने बचों का ख्याल रखिएगा इस जन्म में तो सिर्फ आपकी हो चुक उसे रोहित की आँखों में इतने आशू थे कि उसे सब धुंदला दिखाई दे रहा था उसने रिंकी को उठाया जिसकी रोती रोते सांस भी चड़ आई थी बेटा भी मम्मी मम्मी बोल कर जोर जोर से रो रहा था बच्चों की आवाज सुन रोहित के सभी दोस्त अंदर आ गए थे क्या हुआ रोहित बच्चे इतना क्यों रो रहे थे रोहित डब डबाई आँखों से बोला तुम लोग अभी जाओ सभी लोग आपसी जगरा समझ चले गए रिंकी ने पोटी कर दी तभी रोहित को समझ नहीं आ रहा था कि कैसे साफ करे कभी की हो तो जाने उसने वास वेसिंग में खरा कर दिया रिंकी को किसी तरह से उसे साफ किया रिंकी के कपड़ों में रोहित के कपड़े भी पोटी से खराब हो गये थे रिंकी का चेहरा रो रोकर लाल हो गया था रोहित ने रिंकी को गोद में लेकर ही दूध गर्म किया दूध ज्यादा गर्म हो गया रिंकी का मुझ जलने लगा रोहित ने पानी में रख दूद ठंडा किया उसने फिर रिंकी को पिलाना शुरू किया रिंकी बिल्कुल बोतल मुझ में नहीं ले रही थी उसी प्रतीमा की दूद की आदत जो थी रिंकी और बेटे के रोने से रोहित का सर दर्द से फटा उसने किसी तरह दोनों बच्चों को बाइक पर बैठाया उसने रास्ते भर प्रतीमा को ढूंडा वो कही नहीं दीखी फिर रोहित सोचा एक बार एस्टेशन चल के देखता हूं सायद अपने घर जा रही हो वो एस्टेशन आया उसने इधर उधर नजर दोड़ाई उसे प्र बेबस नजर आ रहा था तभी बेटा चिलाया पापा ममी वहाँ पे बेटे ने बेंच पर बैठी प्रतीमा की तरफ इसारा किया सच में ये तो प्रतीमा ही थी रोहित प्रतीमा की ओर दोड़ा प्रतीमा की आखे रो रोकर सुर्ख लाल पड़ी थी रोहित प्रतीमा के पास महारी मेरी और बच्चों की जिंदगी में क्या एहमियत है मैं तीन घंटे में ही समझ गया मुझे नहीं चाहिए नोक्री वाली वाइफ मेरे लिए तो मेरी प्रतीमा ही दुनिया की सबसे अच्छी पतनी है घर चलो प्रतीमा आज के बाद मैं तुम्हें कुछ नहीं बोलूँ एक मेड लगा दूँगा हर काम में हाथ बटाऊंगा तुम कैसे इतना कर लेती हो मेरी भी हर ख्वाइस पुरी करती हो मुझे और हमारे बच्चों को हमारे घर को तुम्हारी ज़रत है रोहित रो रो कर बोला प्रतीमा ने रोहित के हाथों को चुम लिया माफी मत मांगिए मैं भी इन तिन घंटों में आपकी एहमियत समझ गई ये दुनिया अकेली औरत को कितनी गंदी नजर से देखती है घर छोर कर तो आ गई पर डर बहुत लग रहा था आपके बिना मुझे माफ कर दिजिए रोहित ने प्रतीमा को गले से लगा लिया लो रिंकी को दूद पि था हूँ तुम पिला दो दूद प्रतीमा ने रिंकी को बिना किसी के डर के सब ही के सामने आचल कर दूद पिलाया आज उसके साथ उसका पती जो था तो डर किस बात का था आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को ला